अलो टू आप लोगों स्वागति मेरी चैनल ड्रीम वस्टेज पे तो आजकी सुडियो में आप लोगों को इंडिया का वरा उफ्टी बिगेष्ट ऑल्लंपियाण जो कि इंडियन टैलेंट अल्म्पियाण है इसकोब्नें पूहला इस्के पहले अगर इस इंडियान प्लस बच्चे इसमें हर साल इसके स्कॉलरशिप को जीते हैं अब मैं आप लोगों को एक पार्टिसिपेंट का वीडियो क्लिप दिखाना चाहूंगा इसमें 10,000 का स्कॉलरशिप जीता है सुन्यें ये पार्टिसिपेंट क्या कहते हैं इंडियन टैलेंट अलंपियार के बा 2nd National Topper Rank and won a scholarship of Rs. 10,000. Indian Talent is a great platform that not only increases our knowledge and IQ level but also gives us a great opportunity to showcase our talent. Indian Talent Olympiad के विबसाइट का लिंक मैंने आपने डिस्क्रिस्टिशन बॉक्स में दे दिया है तक वहाँ सभी क्लिक करके डिरेक्ट इस Indian Talent Olympiad के विबसाइट को आपन कर सकते हैं यह अभी आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख पारेंगे यह Indian Talent Olympiad का विबसाइट ओपन है तो दिखें यहाँ पर Indian Talent Olympiad के विबसाइट में आगर आप इसके एक्जाम पैटन को जाना चाहते हैं इस एक्जाम पैटन है यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने यह Olympiad एक्जाम पैटन वाला पीज ऑपन होगा जहां पर आप exam का सारा schedule यानि exam का schedule मिल जागा और exam pattern अगर आपको इसके यह exam pattern वाला page का उपन करने में को problem हो रहा है तो इस page का link में आपने वीडियो को description box में दे रहा हूँ आप वहाँ से click करके इस page को direct open कर सकते हैं दिखिए इसका जो exam pattern है वो दिखिए total number of question 35 है for class 1 से 4 class 1 से 4 तक के रहेंगे 35 questions रहेंगे और class 5 to 10 के लिए 50 questions रहेंगे और total marks 50 रहेगा और duration of the examination 30 minutes for class 1 to 4 रहेगा and 45 minutes for class 5 to 10 रहेगा ठीक है और center of exam चुकी online exam के लिए बच्चे अपने घर से भी दे सकते हैं अपने school से भी mobile laptop टाबलेट का यहां पर देखे लाज़ डेट ऑप्रेस्टेशन भी लिखा हुआ है अफ्लाइं का 30 सेप्टेमर है online का 30 October 2021 है और यहां पर देखे एक्जाम सेडियोल दिया हुआ है तो आप यहां से इसके एक्जाम सेडियोल को भी चेक कर सकते हैं और अगर बात करें इसके एक्जाम के सिलेबस की यहां पर अपनी इसके एक्जाम का सिलेबस जान सकते हैं तो देखें आपको क्या कर रहा पड़ेगा तो यहां पर लोग देख पार हैंगी यह ओलम्पियाड लिखा हुआ है इस ओलम्पियाड में चैसे आप लोग यहां पर माउस के करसर को लाइएगा तो यहां पर एक लिश्ट आ जाएगा यहां साइंस अलम्पियाड मैथ अलम्पियाड इस तरह के सारे सब्जेक्ट का यहां पर लिखा हुआ है तो आपको जिस भी सब्जेक्ट का आप पाटिसिपेट के हैं जिस भी सब्जेक्ट का आपको स्ल आपको क्लिक करना है तो जैसे आप क्लिक किजिएगा यहां पर दिखे आपको सिलेबस लिखावाद दिखेगा और यहां पर हर क्लास वाइज यहां पर दिखने को मिलेगा आप जिस भी क्लास में हैं अपने क्लास को यहां से चूट कर ले मान लिजए आप क्लास 7 में आप यहां से क्लिक कर ले जैसे आप क्लास 7 पर क्लिक किजिएगा तो आपके सामने एक पेज आपन होगा क्लास 7 के सिलेबस का तो यहां पर देखे यहां पर लिखा हुआ है यह जो सिलेबस है हर क्लास का जो सिलेबस order thinking section मिलेगा ठीक है यह तीन section आपको हर class wise मिलेगा यहां पर देखें जैसे section 1 में subjective में यह आपको जो जो chapter पढ़ना है वो सारा chapter यहां पर देखने को मिल जाएगा फिर section 2 में logical reasoning में क्या क्या पढ़ना है series completion and inserting missing characters, alphanumeric sequence, analogy and classification, coding, decoding, word relation, direction, sense, test, logical vein diagram, puzzle, mathematical operation, mirror, water images, embedded figure, figure formation, figure matrix, ranking, construction of squares तो इस तरह का यहां पर section 2 में logical reasoning के अंडर आपको हर class wise यहां पर मिलेगा and section 3 में hot यानि higher order thinking section मिलेगा जो कि यह higher order thinking section जो है यह question इसमें जो रहेगा contains question related to section 1 subjective यानि section 1 के जो जितना भी chapter है उसी में से यह question यहां पर होगा यानि trick ya type के question यहां पर होगा आप लोग देख पा रहेंगे यह class 1 to 4 and class 5 to 10 के लिए यहां पर दिखे यह दिया हुआ है कि किस-किस section से कितने questions रहेंगे और उन question का weightage क्या रहेगा total marks क्या हो जागे तो देखे class 1 से 4 के लिए section 1 जो की subject section 1 से जो question रहेगा वो 20 number of questions रहेंगे section 2 से 5 number of questions रहेंगे section 3 से 5 number of questions रहेंगे total 35 questions रहेंगे and marks जो है per question 1 रहेगा and total marks हो जाएगा यहां पर section 1 से 20 and section 2 से 10 and section 3 से 5 यानि total marks रहेगा exam का class 1 से 4 के लिए वो 35 marks का रहेगा ठीक है 5 से 10 के लिए section 1 से 35 questions रहेंगे section 2 से 10 questions रहेंगे section 3 से 5 questions रहेंगे total questions हो जाएगे यहां पर 50 and marks जो रहेगा per question वो 1 रहेगा सारी section में और total marks जो बन जाएगा वो section 1 का बन जाएगा 35 section 2 का 10 section 3 का 5 total marks जो हो जाएगा वो 50 हो जाएगा इसी तरह से अगर आप class 1 में है class 1 का syllabus देखना चाहते है science का तो आपको class 1 में click करना पड़ेगा दिखें आपके सामने class 1 का syllabus आपके सामने आ जाएगा जो कि यहां भी तीन section 1 सब्जेप्टिब सारा चेप्टर दिया हो क्या क्या प्रणा section 2 logical reasoning and section 3 hope higher order thinking section उसी तरह आपको यह तो science का होगी अगर math का दिखना चाहरे हैं तो math पर आना होगा math यहां पर क्लिक करना होगा तो आपके सामने math का इंटरेशनल math तो आपके सामने international math यहां पर दिखें इसका syllabus class wise यहां पर यहां पर आए और यहां पर आप जिस भी class में है उस class वो class आपको चूच करना पड़ेगा क्लिक करके उस class का आपके पास syllabus यहां पर आपन होकर आ जाएगा तो आपना class wise को चेक आउट कर सकते हैं तो इस इंडियन टालेंट अलम्पियाट के 2021 और 22 का मंथली अनुल अलम्पियाट का रिजिटेशन भी सुरू है तो इसके रिजिटेशन प्रोसेस को अगर आप लोग जाना चाहते तो इसके अपर भी मैंने विडियो बना का डाला है उसका भी लिंक आपको विडियो के डिस्क्रिप्शन बाकց से मिल जागा तो आप उस विडियो को भी चेक आउट करके इसी का रिजिटेशन प्रोसेस को समझ सकते हैं यह विडियो हैफ़ लगा होगा हूगा अगर विडियो को लाएक करके इसे जादा-जादा-ब्दैस के और पता चल सक और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर ले ताकि मैं जो भी इंडियन टारेंट अलंप्याट से रिलिटेड जो भी अपडेट डालू उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाता है थैं थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो थैंक यू